Dear learner, welcome to learning for all. मैं Sulatan, assistant professor cum course coordinator, special education, hearing impairment, Amar Jyoti school and rehabilitation centre, Gwalior, Madhya Pradesh. आइए आज हम जानते हैं समावेशन में आने वाली बाधाएँ, यानी कि बैरियर्स टू इंक्लूजन। ऐसी कौन-कौन सी बाधाएँ हैं जो समावेशन को रोकती हैं या समावेशी एक व्यवस्था है तो उस व्यवस्था को बनने से या उस व्यवस्था के बनने में रुकावट आती हैं। सभी वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। जैसा कि हम जानते हैं कि समावेशी शिक्षा एक ऐसी शिक्षा व्यवस्था है जिसके अंतर्गत समाज के प्रत्येक वर्ग, प्रत्येक मतलब समाज का कोई भी वर्ग हो, चाहे किसी जाति का, धर्म का, सामान्य हो या विकलांग हो, दिव्यांग हो, किसी से कोई मतलब नहीं, सबको एक साथ, प्रत्येक वर्ग को एक साथ समान रूप से बिना किसी भेदभाव के, यानी कि नॉन डिस्क्रिमिनेशन नहीं, टोटल नॉन डिस्क्रिमिनेशन है, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल नहीं। अनुकूलित वातावरण का निर्माण करके, अनुकूलित वातावरण का मतलब होता है किसी के अनुसार हम एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देना, स्थिति बना देना जिसमें वह अपने आप को आनंददायी महसूस करे और बेहतर तरीके से उसमें एडजस्ट हो सके। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करते हैं, यानी कि क्वालिटेटिव एजुकेशन। और क्वालिटेटिव एजुकेशन तभी होगी जब एजुकेशन लायक एक अच्छा वातावरण होगा और एक बेहतर पुनर्वास करते हैं, तो इसको एजुकेशनल रिहेबिलिटेशन भी कह सकते हैं, जिससे उनमें समानता का भाव, जब सभी साथ में पढ़ते हैं तो एक समान रूप से भाव उत्पन्न होता है। साथ ही उनमें बिलीव, एक दूसरे के प्रति साझेदारी, जो कोलाबोरेशन है, जो पॉजिटिव एटीट्यूड है, सकारात्मक दृष्टिकोण, वो भी डेवलप होता है। जो उत्कृष्ट सामाजिक चिंतन शक्ति, यानी कि जो एक्सीलेंस, जो सोसाइटी में, सोसाइटी के प्रति जो एक थिंकिंग पावर डेवलप होता है, वो डेवलप होता है। इसके अलावा लेकिन समाज में बहुत से ऐसे घटक भी हैं जो समाज में बाधा बनते हैं, जिससे मुख्य धारा की संकल्पना को पूरा करना मुश्किल हो जाता है। तो आइए हम जानेंगे ऐसे कौन-कौन से वो घटक हैं, कौन-कौन से ऐसे तत्व हैं जो बैरियर्स के रूप में जाने जाते हैं।
आइए हम जानते हैं एटीट्यूडिनल बैरियर या सोसाइटल बैरियर। इन दोनों को एक साथ इसलिए लिया गया क्योंकि एटीट्यूड जो नज़रिया, दृष्टिकोण हमारा होता है, वो हमारे समाज में ही पाया जाता है। तो उसी को हम सामाजिक बाधाएँ भी कह सकते हैं। उनकी जो सोचने समझने की जो शक्ति है, तर्क वितर्क वो करते हैं या जागरूक होकर या अजागरूक होकर दोनों तरीके से, तो वो किस तरीके की बाधाएँ उत्पन्न करते हैं, आइए जरा हम इसके बारे में प्रकाश डालते हैं, समझते हैं। विभिन्न प्रकार के ऐसे एटीट्यूड समाज में भरे पड़े हैं। जैसे कि वो सोचते हैं कि विकलांग बच्चे की जो थिंकिंग स्टाइल होती है वो सामान्य बच्चे जैसे नहीं होती। जिस तरीके से सामान्य बच्चा एक समान तरीके से सोच समझ सकता है, वो नहीं सोच पाते। भाषाई प्रॉब्लम होती है, क्योंकि गाँव में या ऐसे कस्बे में या बस्तियों में ऐसा माना जाता है, बहुत सारे अभी गाँव में जो जागरूकता नहीं है। जैसे कि डेफ को बहरा कहा जाता है कि ये इनके पास तो लैंग्वेज नहीं है, इन ये पढ़ लिख कैसे सकते हैं। इसके अलावा इनके पास एक्सपीरियंस भी कुछ नहीं होता है, अनुभव भी नहीं होता है। ये भारत के लिए बोझ माने जाते हैं। साथ ही इनका जो जॉब लेवल है वो एक सामान्य के बराबर कभी नहीं हो सकता है, यह हमेशा अलग ही होता है। विभिन्न प्रकार के रेस के आधार पर जो रंग, रूप, जाति, इसके आधार पर भी विभिन्न प्रकार की थिंकिंग बनी हुई है नकारात्मक, कि इंक्लूजन में शामिल नहीं हो सकते, सबके साथ एक साथ नहीं पढ़ सकते। इनका कल्चर अलग होता है, ये हमारे कल्चर से मेल नहीं खाते, इनके अंदर एक स्किल नहीं डेवलप हो सकती जो एक सामान्य बच्चे में हो जाती है। इनका विभिन्न प्रकार के जेंडर वाइज भी ऐसी एटीट्यूडनल बैरियर्स हैं जो इंक्लूजन को में बाधा बनती हैं। मेल फीमेल या कोई फीमेल ऐसी जो किसी विशिष्ट कैटेगरी की आ गई, जो कि दिव्यांग हो गई, तो उसको भी ये एक नकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं। चाहे फिजिकल एबिलिटीज इनमें नहीं होती, जैसे या किसी ऐसे बच्चे को देख लिए जिसको चलने फिरने में समस्या है, तो उनको समाज मानता है कि इनके पास जो शारीरिक या भौतिक क्षमताएँ नहीं होती, योग्यताएँ नहीं होती, ये समाज के लिए बोझ होते हैं। वो ये भी मानते हैं कि इनको किसी भी प्रकार का लैंगिक जानकारी भी नहीं होती है और इसके आधार पर भी ये लोग एटीट्यूडनल बैरियर्स या सोसाइटी में रखते हैं। एज के आधार पर ये मानते हैं कि हमारा बच्चा जिस एज का है, इस एज के ये बच्चे कभी पढ़ लिख नहीं सकते, समझ नहीं सकते। साथ में सोसाइटी में ऐसे बहुत सारे बैरियर्स हैं कि ये पुराने जन्मों का पाप है, ये दूसरे के लिए बोझ बने हैं। ऐसे बच्चे पूरी तरीके से समाज के लिए घातक है, इनको समाज में जीने का कोई हक नहीं है। इस तरीके के विभिन्न प्रकार के दृष्टिकोणीय सामाजिक बाधाएँ उत्पन्न हैं जिनके कारण इंक्लूजन उत्पन्न नहीं हो पाता है।
या इंक्लूजन जैसी जो व्यवस्था होती है उसका निर्माण नहीं हो पाता है, क्योंकि समाज रेडी नहीं होता। तो ये सारी बाधाएँ विभिन्न प्रकार की देखने को समाज में मिलती हैं। आइए हम नेक्स्ट बैरियर्स की तरफ़ चलते हैं, जिसको हम लोग फ़िज़िकल बैरियर्स कहते हैं या भौतिक बाधाएँ कहते हैं। आखिरकार ये क्या है? देखिए, एक इमेज आपको दिख रही है कि किस तरीके से एक व्हील चेयर चढ़ नहीं सकती सीढ़ियों में, वाकर लेकर या पूरी तरीके से यदि सीढ़ियाँ उचित नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में, लर्नर के दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर बहुत सारी ऐसी मशीन बन गई हैं व्हील चेयर जो अपने आप ऑटोमेटिक चढ़ जाती हैं। बिल्कुल बन चुकी हैं, लेकिन क्या हर निम्न स्तर के बच्चे तक, क्या हर स्तर के बच्चे तक वो उपलब्ध हैं? क्या वो एक्सेस हैं पूरी तरीके से? नहीं। तो ये भी एक प्रकार का बाधा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इसे खरीद नहीं सकते क्योंकि इसकी कीमत अधिक है। उच्च स्तर के लोग, उच्च धनी लोग या उनके घर में कोई ऐसा बच्चा है जो फ़िज़िकल कैटेगरी की समस्या से है, तो वो खरीद सकते हैं और वो लाभ ले सकते हैं। गवर्नमेंट पूर्णतया इनको फ्री प्रोवाइड मुश्किल कर पाएगी क्योंकि ये एक महँगी डिवाइस होती हैं, इनको खुद से भी परचेज करना पड़ता है। इसके अलावा और भी हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखते हैं जो बैरियर्स के रूप में जाने जाते हैं, यानी कि जो बाधाएँ हैं उनके विभिन्न प्रकार के और भी हम उदाहरण जानते हैं। ये देखिए, एक इमेज के थ्रू दर्शा रहा है कि ये व्हील चेयर एक व्यक्ति है, व्हील चेयर यूजर, जो ऊपर नहीं जा सकता। देखिए किस तरीके से उसको चढ़ाने में प्रॉब्लम हो रही है। अगर रैंप होता तो बेहतर तरीके से चढ़ जाता। इसके अलावा ये देखिए किस तरीके से बैरियर्स बने हुए हैं जहाँ पर निकलना मुश्किल होता है। ये रोड है, अगर ऊपर चढ़ना है तो किस तरीके से चढ़ेगा। साथ ही देखिए एक व्हील चेयर यूजर अगर उस साइड जाना चाहता है तो मुश्किल है। नेक्स्ट देखिए बस, बस में ऐसी सुविधाएँ हैं जो चढ़ना मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा ये विभिन्न प्रकार के जो गड्ढे दिख रहे हैं, ये जो बीआई स्टूडेंट है, चिल्ड्रन है, व्यक्ति है, तो देखिए किस तरीके से आगे बाधा है। बहुत सारे इक्विपमेंट आजकल डेवलपमेंट होने लगे हैं, लेकिन फिर भी ऐसी जो फिजिकल बैरियर्स जहाँ पर विभिन्न प्रकार के बना कर रखे हैं, ऐसी समस्याएँ उत्पन्न करते हैं। इसके अलावा ये देखिए एक बैरियर्स दिख रहा है। ये देखिए व्हीलचेयर में जाने में किस तरीके से समस्या है, किस तरीके से चढ़ नहीं सकता। देखिए समस्याएँ, ये फिजिकल बैरियर्स हैं। देख ये जो बीच में पिलर टाइप खड़े हैं, इनमें से इतनी जगह नहीं है कि एक व्हीलचेयर निकल जाए।
देखिए, इसके अलावा लिफ्ट है बट लिफ्ट के अंदर एक इतनी साइज़ नहीं होता बहुत सारे लिफ्ट में, जिससे इनको परेशानी आती है। इसके अलावा यहाँ देखिए कितना फिसलन दिख रहा है और साथ ही साथ इनकी जो ऊंचाई है काउंटर की वो अधिक है, जबकि इतनी नहीं होनी चाहिए, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो डाकघर हो, चाहे कोई फोटोकॉपी की दुकान हो, चाहे पब्लिक प्लेस हो, कोई भी हो। देखिए कितना बेचारा लटक कर यानी कि ऊपर चढ़ के वो अपना काम कर रहा है, जो एक शायद एक टिकट कटवा रहा है, रेलवे स्टेशन में है। ये देखिए समस्या, ये भी अपने आप में एक बैरियर है। चढ़ने में कितनी प्रॉब्लम हो रही है, किस तरीके से बैरियर से जो इधर उधर जाने में कितनी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। ये सभी बैरियर्स हैं जितने भी इमेज आपको दिखाई दे रही हैं। देखिए किस तरीके से इनको ऊपर खींच खींच कर चढ़ाया जा रहा है यदि रैंप नहीं है तो। अब हम एयर में देखते हैं तरीके से, देखिए किस तरीके की व्यवस्था होती है, इसमें व्हील चेयर बिल्कुल नहीं जा सकती। और देखिए एक व्यक्ति को किस तरीके से चढ़ाया है, देखिए कितने लोग लगे हुए हैं। ये एक अपने आप में बैरियर है, क्योंकि इंक्लूसिव एजुकेशन कहता है कि हम एक ऐसी व्यवस्था बना दें जिसमें स्वतंत्र रूप से फ्रीली अपने आप को महसूस कर सके विकलांग व्यक्ति, दिव्यांग व्यक्ति, और अपने आप में एक्सेसिबल हो सके, जबकि यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। नेक्स्ट जो हम बैरियर्स देखते हैं वे हैं पेडागॉजिकल बैरियर्स, यानी कि शैक्षणिक बाधाएँ। आइए जानते हैं कौन-कौन सी हैं बाधाएँ। देखिए, जब शिक्षक अपनी शिक्षण पद्धतियों को बहुत अच्छे तरीके से उपयोग नहीं करता और वो ब्लैक बोर्ड में लिखने में ही मस्त रहता है, तो आधे विद्यार्थी सो जाते हैं। देखिए एक बच्चा किस तरीके से बेहतरीन सो रहा है, ये एक अपने आप में बैरियर है। वो प्रेजेंट टाइम में उसको ये नॉलेज नहीं मिल पाएगा, एक्सेसिबल नहीं है।
साथ ही यहाँ पर एक ऐसा बच्चा यह हो सकता है कि ये हियरिंग इम्पेयरमेंट चाइल्ड हो, उसके लिए लिख केवल लिखना ज़रूरी नहीं है, साथ में साइन भी करना ज़रूरी है। इसके साथ साथ बहुत सारे डिजिटल प्रोसेस आते हैं, डिजिटल इक्विपमेंट आते हैं जिसका उपयोग करके हम कैप्शनिंग वीडियो के माध्यम से उनको सिखा सकते हैं। एक दृश्य ये है, कितनी सारी समस्याएँ हैं, लोग फिर से बताइए, फिर से जानना चाहते हैं। इसमें अनट्रेन्ड टीचर्स भी होते हैं। ये माना जाता है कि जो एजुकेटर होते हैं, जो टीचर होते हैं, वो एक मानव संसाधन के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं समावेशी शिक्षा के क्षेत्र में, और वो एक बेहतर दूरदृष्टा बनाकर एक बेहतर आउटलुक देते हैं और अपना एक ड्रामेटिक जो एक नाटक के द्वारा एक बेहतर तरीके से ड्रामा के द्वारा अपना इम्पैक्ट छोड़ते हैं स्टूडेंट्स के लिए, किस तरीके से वो रह सके और किस तरीके से वो डिफरेंट लर्निंग चैलेंजेस को फेस करके उनको सिखा सकते हैं। साथ ही साथ ये माना जाता है कि शिक्षक के अंदर एक बेहतर कॉम्पिटेंस होती है, क्षमता होती है, एक सकारात्मक एटीट्यूड्स होता है जो समावेशी शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही काम आता है। लेकिन यदि अनट्रेन्ड टीचर है, यदि उसे ये सारी चीजें नहीं पता, समावेशी शिक्षा या विकलांगता के क्षेत्र के बारे में जानकारी नहीं है, तो फिर वो इस क्षेत्र में पढ़ाने के लायक नहीं है। अगर वो पढ़ा रहा है तो विभिन्न प्रकार की ऐसी पेडागॉजिकल बैरियर्स आएँगी जिससे उन्हें विभिन्न प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। Failure in protecting girls rights within the school. अगर स्कूल में एक गर्ल्स है, उसकी अगर अधिकारों की रक्षा नहीं की जाती है तो भी अपने आप में एक बाधा है। Teachers reinforcing gender bias practices, अगर टीचर एक शिक्षक है और पुनर्बलन दे रहा है जेंडर वाइज लड़के को, लड़की को, या यूँ कर रहा है कि मान लीजिए कोई विकलांग बच्चा है या एक सामान्य बच्चा है तो उनको दे रहा है, तो भी ये अपने आप में एक बाधा है, जबकि समान देना चाहिए। इनअप्रोप्रिएट करिकुलम यानी उचित पाठ्यक्रम भी नहीं है, पाठ्यक्रम में जो कंटेंट है या जो कंटेंट का डिलीवर है वो अकॉर्डिंग टू चिल्ड्रन नहीं हो रहा है। इसके अलावा non gender sensitive teaching methodology, यानी कि मेथड जो टीचिंग की जो सिद्धांत है, जो विधियाँ हैं, उनका सही से उपयोग नहीं कर पाते अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स। इसके अलावा जो पुअरली ट्रेंड टीचर होते हैं, जिनको सही तरीके से उस क्षेत्र में पता नहीं होता, विभिन्न प्रकार की समस्याओं का सामना करते हैं। लैक ऑफ फीमेल टीचर, मतलब फीमेल टीचर्स की भी कमी होती है तो भी अपने आप में ये होता है कि जो गर्ल्स होती हैं वो अपने आप को ये समझते हैं कि हमें हमेशा वही शिक्षक ही पढ़ाता रहता है, एक मेल टीचर ही।
तो शिक्षा के क्षेत्र में सभी इक्वली होना चाहिए, साथ ही यूनिवर्सल टीचिंग स्टाइल होनी चाहिए। अदरवाइज़ अगर ऐसा नहीं है, women and men learning differently, तो विभिन्न प्रकार के, तो अगर उन्हें तो फिर एक प्रकार का जो शैक्षणिक बाधा माना जाता है। तो ऐसी विभिन्न प्रकार की बाधाएँ जो पेडागॉजिकल बैरियर्स के रूप में जानी जाती हैं। आइए अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि सिस्टेमिक बैरियर यानी कि प्रणालीगत बाधा। इसके अंतर्गत हम जानते हैं कि प्रणालीगत बाधा यानी कि जो नीतियाँ होती हैं हमारी, साथ ही साथ उनकी जो प्रैक्टिसेस होती हैं और उनकी जो क्या प्रोसेस हैं, जिनके परिणाम स्वरूप कुछ लोगों को असमान पहुँच प्राप्त होती है, यानी कि जो नीतियाँ बनती हैं पूर्णतः सब तक नहीं पहुँच पाती यदि बेहतर प्रैक्टिसेस और उनका प्रोसीजर सही नहीं हो पाता है। कुछ लोग तो इससे बाहर रख दिए जाते हैं क्योंकि उनके लिए वो पॉइंट सेट नहीं हो पाते हैं और उनके लिए शिक्षक भी ट्रेंड नहीं होते या जो सिस्टम है वो ट्रेंड नहीं होता, वो जो सिस्टम है उसको अकॉर्डिंगली एडॉप्टेशन नहीं किया गया उसके अकॉर्डिंग, तो वो अपने आप बाहर हो जाता है। तो ये एक प्रकार की बाधा है जिसमें विभिन्न प्रकार की पॉलिसीज होती हैं, जो शिक्षण नीतियां बनती हैं, विभिन्न प्रकार के तौर तरीके बनते हैं, मैनेजमेंट सिस्टम बनता है, वो भी अपने आप में एक पॉलिसीज में आता है। किस तरीके से एक बच्चे के लिए, एक लर्निंग के लिए, एक एजुकेशन के लिए एक बेहतर प्रोवाइड हो सके, लेकिन अगर बेहतरीन नहीं होता तो एक बाधा का काम करता है। प्रैक्टिसेस ऑफ इंक्लूजन यानी कि समावेशन की जो प्रथाएँ हैं, अगर बेहतर प्रैक्टिसेस नहीं हो रहा, हमारे लिए एक अच्छी बात है कि चलो नीतियाँ बन गई, लेकिन उनकी प्रैक्टिसेस नहीं हो पा रही, जिसके कारण समस्याएँ दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं और दिव्यांग विद्यार्थियों को समस्याएँ अत्यधिक हैं। एक ये भी अपने आप में एक चित्र शो करता है, जैसे कि पहला जो चित्र है कि in the first image it is assumed that everyone will benefit from the same support, they are being treated equally. हम क्या करते हैं, समान रूप से सभी को ट्रीट करते हैं, जबकि हम जानते हैं कि इंक्लूसिव एजुकेशन में ऐसे बच्चे भी पढ़ते हैं जो जिनकी व्यक्तिगत विभिन्नताएँ अलग होती हैं, जो किसी न किसी समस्या से ग्रसित होते हैं। अगर हम एक जैसे सामान्य और विकलांग को ट्रीट करेंगे तो शायद उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं होगी, यानी कि हम एडॉप्टेशन फिर उनके लिए नहीं कर पाए। दूसरे में देखते हैं कि in the second image individuals are given different support to make it possible for them to have equal access to the game, they are being treated equal equitably. यानी कि इसमें क्या किया गया है कि डिफरेंट सपोर्ट दे दिया गया है अकॉर्डिंग टू चिल्ड्रेन। जब जो सबसे छोटा है उसको ज्यादा दे गया ताकि देख सके, जो उससे छोटा है उसको एक दे दिया गया स्टैंड ताकि वो देख सके, जो बड़ा है वो अपने आप खड़ा हो गया। लेकिन इन खर्चों की हमें जरूरत क्या है? हम आखिर एक ऐसा सिस्टम क्यों नहीं बनाते जिसमें सभी एक साथ एक समान रूप से खड़े हो जाएँ जहाँ पर और वहीं से देख सके। जो थर्ड इमेज है वो इंक्लूजन को दर्शाती है।
यानी कि the systemic barrier has been removed, इसमें रिमूव कर दिया जाता है। लेकिन इनमें विभिन्न प्रकार के बैरियर्स दिखते हैं। मान लीजिए जो एक सेकंड इमेज देखिए, जो एक छोटा बच्चा है, अगर वो बेहतर तरीके से छोटा है, नहीं चढ़ पाता उन डिब्बों में, तब तो वो देख ही नहीं सकता। लेकिन जो तीसरी इमेज है वो बेहतर तरीके से दर्शाती है कि एक हम ऐसा जाल बना दें जिसमें सभी लोग समान रूप से खड़े होकर के जो दृश्य है बाहर का देख सके। Inclusion not only one related learning, education and physical accessibility, but different public place या डिफरेंट गेम जहां पर हम जा सकते हैं, देख सकते हैं, हम एक्सेसिबिलिटी कर सकते हैं, वहां पर बेहतर एक्सेसिबिलिटी होती है, तभी हम मानते हैं कि बाधा नहीं है। लेकिन अगर ऐसी समस्याएं आती हैं तो हम मानते हैं कि प्रणाली में भी या सिस्टम में भी विभिन्न प्रकार की बाधाएं हैं। Thank you for watching the video. यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन वाले बटन को भी दबाएं जिससे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, और साथ ही अपने दोस्तों तक शेयर करें जिससे वो भी इस ज्ञान से परिपूर्ण हो सके और एक बेहतर जानकारी प्राप्त हो सके। Thank you so much.